दोस्तों, Income Tax नोटिस ये एक ऐसा वर्ड है, ये एक ऐसी चीज़ है जिसके पास भी Income Tax का नोटिस आता है वो डर जाता है, उसके हाथ पैर कांपने लगते हैं, उसके हाथ पैर फूल जाते हैं, वो इतना घबरा जाता है। Income Tax नोटिस का नाम सुन के ही कुछ लोगों के पसीने छूट जाते हैं, चाहे उन्होंने कुछ गलत किया हो ना किया हो, फिर भी पता नहीं क्यों क्लाइंट के पास जब Income Tax का नोटिस आता है तो एकदम डर जाते हैं, घबरा जाते हैं कि पता नहीं क्या होने वाला है, अब सीधे जो है ना जेल होने वाली है। और इसी डर, इसी घबराहट का फायदा उठाते हैं कुछ स्कैम फ्रॉड करने वाले लोग। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे जैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, IT technology जैसे जैसे आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे फ्रॉड करने के, स्कैम करने के नए नए तरीके भी मार्केट में आ रहे हैं। आपने कई बार सुना होगा आपकी लॉटरी निकल गई, आपका जो है कुछ प्राइज मनी मिला है, गूगल पे फ्रॉड, OLX का फ्रॉड, तमाम फ्रॉड होते हैं। उन्हीं के बीच में एक Income Tax का भी फ्रॉड स्टार्ट हो गया है। वो आपके डर का फायदा उठाते हैं, उस डर को यूज करके वो आपको अपने जाल में फंसाते हैं और कब आप अपना लाखों रुपए फ्री में कुछ ही मिनटों में आपके अकाउंट से गायब हो जाता है और आपको पता भी नहीं चलता है। Income Tax नोटिस, जी हाँ फ्रेंड्स, आज के टाइम में फेक Income Tax नोटिस भेज के आपका अकाउंट खाली किया जा रहा है। कैसे बचना है और कैसे ये फ्रॉड काम करता है, आइए उसके बारे में बात करेंगे कि ये जो फ्रॉड स्कैम करने वाले लोग हैं ये कैसे आपके डर का फायदा उठाते हैं और कितनी चालाकी से ये आपकी सारी डिटेल वगैरह निकलवा लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पहले तो लोग क्या करते हैं, एक फेक IT notice आपको भेजते हैं और ये नोटिस भेजते भी इतने अच्छे ईमेल आईडी से है ना, उसके लास्ट में होता है at the rate income tax dot G O V dot in या income tax Lucknow at the rate G O V dot in, ऐसे करके फेक आईडी से ये आपको मेल भेजते हैं, नोटिस भेजते हैं और आपको मेल देख के ऐसा लगता है कि हाँ Income Tax की तरफ से आया है। और फिर कई बार ये आपको क्या करते हैं, फ़ोन कॉल करते हैं कि हम Income Tax की तरफ से बात कर रहे हैं, आपने itr फाइल किया था, itr में ये गलती कर दी है, अब आपको जो है ना टैक्स का पेमेंट करना पड़ेगा, अगर अभी आप पेमेंट कर दीजिए वरना बहुत बड़ी पेनाल्टी लग सकती है, नोटिस लग सकती है, आपके पास बस छः घंटे का टाइम है, आपके पास बारह घंटे का टाइम है। इतना पैनिक ये क्रिएट कर देते हैं कि कई बार बहुत लोग डर में या घबराहट में आके पेमेंट कर देते हैं। ठीक है, अब आप कहोगे सर पेमेंट कितना का, मान लीजिए किसी की इनकम एक ही लाख रुपए है, दो लाख है, तीन लाख, चार लाख है, तो उनसे कितना ही पैसा ये लोग ले लेंगे या कैसे ये लोग इस फ्रॉड में फंसा लेते हैं। तो देखिए ये लोग माइंडसेट के साथ खेलते हैं, ये आपकी साइकोलॉजी के हिसाब से खेलते हैं। तुरंत वो क्या होता है, नोटिस आती है आपके पास, या तो नोटिस में ही या कॉल के बाद आपके पास एक पेमेंट का लिंक आता है। अच्छा, इसमें ना कोई बहुत हैवी अमाउंट, कोई बहुत हैवी अमाउंट आपसे डिमांड नहीं किया जाएगा कि आपके ऊपर पेनाल्टी लग गई है दो लाख रुपए की, पाँच लाख रुपए की, दस लाख रुपए की। नो, बहुत नॉमिनल सा अमाउंट, एक हजार, दो हजार, कई बार चार सौ रुपए, पाँच सौ रुपए, इतना नॉमिनल सा अमाउंट होता है उस नोटिस, उस पेनाल्टी में कि आपको लगता है कि यार चलो पे कर देते हैं, है ना, डेढ़ सौ रुपये पे करना है, दो सौ रुपये, five hundred, thousand, two thousand, तो आपको ऐसा लगता है कि यार चलो फटाफट पे करते हैं और जो है जो, जो भी नोटिस वगैरह है वो अपने आप खत्म हो जाएगा। खेल यहीं पे शुरू होता है। जब आप इस लिंक पे क्लिक करते हैं तो वो आपको एक वेबसाइट पे लेके जाता है। उस वेबसाइट पर ऑप्शन क्या होता है कई बार कि आपको सिर्फ जो है ना अपने एटीएम कार्ड या डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग से पे करना है। अब जैसे ही आप वहां पर अपना डेबिट कार्ड की डिटेल, कार्ड नंबर वो आपसे पूछेगा, सीवीवी आपसे पूछेगा, वो आपसे जो है आपका सिक्योरिटी कोड पूछेगा, एक्सपायरी डेट पूछेगा, ये सारी डिटेल उनके पास पहुंच जाती है। और फिर यहां से शुरू होता है फ्रॉड। और वो फिर आपने तो पेमेंट कर दिया सौ रुपए का, दो सौ रुपए का, आधे घंटे बाद पता चलता है कि आपके अकाउंट से सब कुछ गायब हो गया। ऐसी ऐसी आपको लग रहा होगा सर ओटीपी आता है ना डेबिट कार्ड में, तो सर ऐसी ऐसी इंटरनेशनल वेबसाइट है, वहां पर ना आप सिर्फ अपनी डेबिट कार्ड की डिटेल डालिए और कुछ ओटीपी नहीं आता है, आप लगा लीजिए सिक्योरिटी, कोई ओटीपी नहीं आएगा, आपके डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से पैसा डिडक्ट हो जाएगा। एक साइट का मैं आपको नाम बता देता हूं, Hopper, H O P P E R, Hopper. ये एक तरीके की वेबसाइट है, आप इस पर जाइएगा, पेमेंट करिए, कोई ओटीपी नहीं आएगा, सिर्फ डिटेल पूछेगा और आपके डेबिट कार्ड से पैसे डिडक्ट हो जाएंगे। तो ऐसी बहुत सी वेबसाइट है सर। तो जैसे ही डिटेल इनके पास पहुंचती है पेमेंट लिंक से, आपको लगेगा अरे यार डेढ़ सौ रुपये पे करना है, पाँच सौ रुपये पे करना है, चलो पे कर देते हैं, कौन सी बड़ी बात है। और फिर इतना पैनिक और इतना डर ये लोग पैदा कर देते हैं कि आप पे कर भी देते हो। असली खेल उसके बाद शुरू होता है जब आपके अकाउंट से पैसे निकलना शुरू हो जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए, अच्छा ये लोग इतने इतने शातिर होते हैं कि जो Income Tax के जो डोमेन होते हैं ना आईडी, वही यूज करते हैं। तो आपको एकदम ऐसा लगेगा कि नोटिस एकदम ऑथेंटिक है।
इस केस में आपको करना क्या है, पहले तो देखिए डरना नहीं है, घबराना नहीं है। आपने अगर कुछ गलत नहीं किया है तब तो नहीं डरना है, और अगर बाई चांस कुछ गलत हो भी गया है तो ऐसा नहीं है कि आपको सीधे फांसी चढ़ा दिया जाएगा। एक प्रॉपर एक प्रोसीजर होता है, अपने सीए, अपने लॉयर, अपने प्रोफेशनल के पास जाइए, डिस्कस करिए और फिर वो आपको बताएगा क्या स्टेप लेना है। आपको खुद से कोई स्टेप नहीं लेना है, ठीक है। तो पहले तो डरना घबराना नहीं है। दूसरा, कैसे आप चेक कर सकते हो सर, कोई भी नोटिस आएगा ना Income Tax का, तो हर नोटिस के अंदर एक यूनिक डिन नंबर होता है नोटिस का, वो आपको देखना है, है या नहीं है। अगर डिन नंबर नहीं है तो वो नोटिस फेक है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सर अगर डिन नंबर ही फेक लिख के वो दे दे तो, तो इसको भी आप चेक कर सकते हो Income Tax की साइट पर। ये है Income Tax की साइट, यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर देखिए जो ये जो ऑप्शन आ रहा है ना, इसमें आपको जाना है और यहाँ पर ऑप्शन देखिए आ रहा है authenticate notice and order issued by income tax department, इस पर आप क्लिक करिए। वो जो नोटिस आपके पास आया है ना, उस पर अगर डिन नंबर नहीं है तब तो वो फेक है, और अगर है, हो सकता है नंबर फेक हो, तो आपको कैसे चेक करना है, यहाँ पर दो तरीके हैं। आप डिन नंबर डाल के भी नोटिस चेक कर सकते हैं, डिन नंबर आपको नहीं, नहीं मिल रहा है, पैन नंबर डालिए अपना, डॉक्यूमेंट टाइप में नोटिस है, ऑर्डर आया है, लेटर आया है, क्या है, assessment year, date of issue डालिए, मोबाइल नंबर डालिए, और यहाँ से ये आपको पता चल जाएगा नोटिस रियल है या फिर फेक है। तो दो तरीके हैं, डिन नंबर से भी सर्च कर सकते हैं, पैन नंबर से भी सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको चेक करना है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें करनी है, डरना नहीं है, घबराना नहीं है, नोटिस को चेक करना है फेक है कि रियल है, और कोई भी लिंक आए तो उस पर क्लिक करके आपको पे नहीं करना है। Income Tax डिपार्टमेंट कभी भी आपको पेमेंट का लिंक इस तरह से नहीं भेजता है। वो आपको, आप अपने आईडी पासवर्ड को लॉगिन करोगे Income Tax की साइट पर, वहाँ से आप पेमेंट कर सकते हो, या Income Tax की साइट पे जाके चालान क्रिएट करके आप पे कर सकते हो। ऐसे कोई लिंक भेजकर डायरेक्ट किसी साइट पे ले जाके अगर वो पे करवा रहा है तो फेक है। तो ये स्कैम बहुत चल रहा था, बिजनेस स्टैंडर्ड की न्यूज़ आई थी, तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बनाया जाए। अगर आप लोगों में से किसी ने ऐसी कोई सिचुएशन फेस करी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और ऐसे ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग videos के लिए CA Mitra24 को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।